वातावरण शुष्क होने के साथ ही नागपुर में मात्र 24 घंटे में न्यूनतम तापमान 4.9 डिग्री गिरावट के साथ ही 8.6 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है, जो कि इस मौसम का सबसे कम तापमान है। पिछले तीन दिनों से नागपुर के तापमान में गिरावट का दौर शुरू है। इन तीन दिनों में रात का पारा सात दशमलव सात डिग्री तक गिरा है। विदर्भ में सात दशमलव चार डिग्री के साथ ही गोंदिया सबसे ठंड रहा।
मौसम विभाग के अनुसार नागपुर में हवा का रुख उत्तर से पूर्व की ओर हो गया है और स्पीड 3.6 किलोमीटर प्रति घंटा रही। वहीं आर्द्रता सुबह 45 फीसदी थी तो शाम को यह घटकर 36 फीसदी पर पहुंच गई। सुबह से आसमान साफ होने से अच्छी धूप खिली रही, पर ठंडी हवा का दौर भी जारी रहा। इस वजह से दिन में भी हल्की ठंड की अनुभूति होती रही। शाम को सूर्यास्त के साथ ही तेजी से पारे में गिरावट दर्ज की गई। वहीं विदर्भ के अन्य जिलों में भी तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। नागपुर में पहली बार रात का तापमान इकाई के अंक में पहुंचा है। इससे पहले नंबर में न्यूनतम तापमान 11 डिग्री के आसपास तक पहुंचा था। दिसंबर में बादल और आर्द्रता की वजह से ठंड अब तक नदारद थी, लेकिन पिछले तीन दिनों से ठंड का आसार दिखने लगा है। दिसंबर महीने में ही नागपुर में कड़ाके की ठंड पड़ती है। दो वर्ष पहले 29 दिसंबर 2018 को न्यूनतम तापमान 3.5 डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा था, जो कि इस शताब्दी का सबसे ठंडा दिन था। गत वर्ष 28 दिसंबर 2019 के दिन न्यूनतम तापमान 5.1 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचा था। इस वर्ष भी रिकॉर्ड ठंड का अनुमान जताया गया था, लेकिन अब तक ठंड का असर नागपुर में नजर नहीं आया था।